वेलकम तू गेमिंग न्यूज एपिसोड 101 गाईज लेट्स गो सबसे फ़ली न्यूज यह है गाईज के दुनिया में अब गेम्स बैन होने का सिलसिला चल पड़ा है चाइना जैसी कंट्री में हम बैन्स पहले ही देख चुके हैं जो के कुछ हर तक सही है क्योंकि बच्चे बहुत बहुत तक खेलते रहते हैं लेकिन अब देखना यह है कि इंडिया में लेकर उब इन-ज़र सब्सक्रा बंच इक बंच जाते हैं कि PlayStation 4 से सिर्फ फंड्रेड डॉलर महंगा होगा PlayStation 5 PlayStation 4 का launch price है 399 दॉलर्स यानि कि 400 दॉलर्स और PlayStation 5 का जो launch price होने वाला है वो है 499 दॉलर्स यानि कि 500 दॉलर्स अगर फईवंड्रेड डॉलर्स को आज की currency के हसाब से आज के exchange rate के हसाब से convert करें इंडियन रुपीज में तो वो बैटने हैं करीब 35-37 जार पे लेकिन इतना सस्ता नहीं होने वाला क्योंकि 35-37 थाउजन is still very cheap according to Indian audience तो यहाँ पे आपको यह 10-15 जार के उपर ही मिलेगा तो आप 50-50 मान के चलिए कि इसके आस-पास ही rate होगा PlayStation 5 का अगली न्यूज आ रही है Sony PlayStation ID चेंज को लेकर अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता दूँ के भाई PlayStation अब आपको अलाओ कर रहा है आपकी PSN ID का नाम चेंज करने के लिए लेकिन इसमें एक catch यह है कि अगर आपको उफेंसिव सा नाम रखते हैं इसमें F वाले words और आते हैं तो Sony बैकेंड से उन आइडी को चेंज कर रहा है और कुछ लोगों को तो बैंड भी कर चुका है जो continuously यह चीज करे जा रहे है तो प्लीज कीप यूर आइडी सेफ उनको ज्यादा वल्गर वाली वाली words और यूसमत करना decent सा नाम रखो और keep your ID safe दोसर नेक्स्ट न्यूज आ रही है Cyberpunk 2077 को लेकर और मैं आपको बता दूँ कि Cyberpunk 2077 एक report के हिसाब से रिलीज होने वाली है PC, PS4 और Xbox One पे November 28 को हाला कि लोग स्पेक्लिट कर रहे हैं कि 4th quarter में ही यह जो हाँ रुलीज होगी बट यहाँ पे एक न्यूस सामने आ रहे है कि November 28 तो प्रीज भी मिच उता देना किया आप Cyberpunk 2077 के ज़ए एक्साइट हो याद लास्ट ओफ ऊस्टू के लिए प्रीज कमेंट करके यह चीज ज़रू कर देना और लास्ट यूज आ रही है GTA 6 को लेकर अगेन एक Rockstar का employee है वो किसी और company में जब job hunt करा था तो उसके resume पे ये leak हुई है चीज resume सामने आया है उसका CV होता है वो सामने आया उसके लिखा हुआ था junior vehicle artist on GTA 6 तो वो जो बंदा है जो job ढूंड रहा है जो previously Rockstar Games के साथ काम करता था उसने अपने resume पे साफ साफ mention करा हुआ है कि वो एक junior vehicle artist था GTA 6 प्रोजेक्ट पे तो GTA 6 में जो भी vehicle जो भी काड़िया आपको देखने को बिलेंगी उसमें उसको design करने का कही ना कहीं उस बंदे का हा आप यह देखना है कि officially या फिर कोई बहुती तगडी सी leak कब सामने आती है ताकि पूरी दुनिया को पता सल जाए कि GTA 6 का क्या status है तो guys that is it video अच्छी लगी हो तो like कर देना comment कर देना नीचे अगर मैंने कोई major news मिस कर दियो जो आपको पता और मुझे नहीं और साथ ही मैं चैनल को subscribe और वीडियो को share अपने friends के साथ बिलते नेक्स वीडियो में guys take care bye bye